जैमसी की आप सबको आई आज का बचन करते हैं शुरू मति की किताब चार अध्याय और उसका आठ और नौ आयत को मैं पड़ूंगा फेश शतान उसे एक उचे पहार पर ले गया और सारे जगत और सारे राज उसको वैभग को दिखा कर उससे कहा यदि तु गिरकर मुझे प्रणाम करे तो मैं ये सब कुछ तुझको दे दूँगा पड़े गए वचन पे प्रभू आशिश करे हमसे बात करे हम सबकी कमी घटियों को परमिशोर इस वचन से पूरा करे आईए हम प्राधना करते हैं प्यारे प्रभूजी धन्यवास तुतियों और बढ़ाई के साथ आपके चर्णों में आके जुग जा के दर्णाम करते हैं समय दिया है धन्यवाद देते हैं पड़े गए बचन प्याशिश करें सौ गुना प्रभूजी फल लाने के लिए सायता और मदद करें लोग इंक्रेज हो सके प्रभूजी कुछ जान सके उधार पास सके प्रभूजी सायता और मदद करें प्रभूजी जो चाते हैं आज बोलना मैं प्रभूजी वही बात प्रभूजी मैं बताऊं प्रभूजी इस विशे में प्रोजी आप मेरी सायता और मदद करें आप के आतों में सौब देते वे प्राद नमिंती को प्रभुईश्य मसी के नाम से मांगते हैं आमेन मत्ती का चार अध्याए हम बहुत दिनों से ध्यान कर रहे हैं एक से लेकि ग्यारा तक हम ध्यान कर रहे हैं लेकिन मेरे पास समय कम है इसलिए मैंने उसकी एक और दो आयत को ही मैंने पढ़ा है आप मत्ती का चार अध्याए एक से लेकि ग्यारा तक आप पढ़ सकते हो हमने पढ़ा कि फिर शैतान उसे उचे परवत पर ले गया और सारे जगत के राज्जी को और वैभाव को दिखाया यहाँ पे हम देखते हैं कि प्रभुष्य मसी को शैतान एक उचे पहाड के उपर ले गया और सारे जगत को दिखाता है सारे राज्जी को दिखाता है इस दुनिया में क्या क्या चीज एक इंसान के लिए जुरुत है वो सारी चीज को दिखाता है और कहता है यदि तु मुझे प्रणाम करेगा तो ये सारी चीजों को मैं तुझे दे दूँगा शेतान ये बात प्रभु इश्य मसी से कह रहा है प्रभु आपको बहुत सारी ध्यान कर रहे थे बहुत दिनों से परिक्षा जो है हर एक इंसान के जीवन में आती है लेकिन जब हर एक इंसान के जीवन में परिक्षा आती है अगर वो प्रभु में है तो वो परिक्षा को जो है पास कर देगा अगर वो प्रभु में नहीं है तो वो परिक्षा में जो ह फेल हो जाएगा लेके भाई और भेनों हर एक विश्वासी के जीवन में जो है परिक्षा होना बहुत ही ज़्यादा जुरूरी है जब परिक्षा हमारे जीवन में आती है तो इससे ये पता चलता है परिक्षा के समय में कि हम परमेश्वर के उपर कितना विश्वास करते हैं हम वचन को कितना जानते हैं अगर हम वचन को जानते हैं परमेश्वर को जानते हैं तो जब परिक्षा आएगी तो उसमें हम स्तिर रहेंगे अगर हम वचन को नहीं जानते हैं परमेश्वर का वचन हमारे अंदर नहीं है तो भाई और भेनो जब परिक्षा आएगी तो भाई और भेनो हम उसमें पास हो जाएंगे अगर वचन को हम नहीं जानते हैं तो उस परिक्षा में जो है हम फेल हो जाएंगे हे भाई और भेनो हर एक विश्वासी के जीवन में परिक्षा से ही पता चलता है कि हम परमिश्वर से कितना प्यार करते हैं है बाई और बेनों, हम देख रहे हैं कि प्रभूईश्य मसी ने जब अपना सेवा का शुरुवात की जब सेवा सुसमाचार सुनाने के लिए शुरुवात की बत्यूसमा लेने के बाद में तो तुरंत प्रभुईश्य मसी 40 दिन 40 रात तक उपवास कर रहे थे ये उपवास इसलिए कर रहे थे तांकि सुसमाचार हर एक इनसान के जीवन में पहुंच सके प्रभुईश्य मसी जो काम के लिए इस दुनिया में आये थे कि वो अपनी पिता की इच्छा को पूरा कर सके उसी इच्छा को पूरा करने के लिए प्रभुईश्य मसी ने 40 दिन 40 रात तक उपवास रखा है भाई और बैनों मगर जब 40 दिन 40 रात तक उपवास रखा प्रभुईश्य मसी ने तो जब उपवास जो रखा था प्रभीशु मसी ने वो ऐसे आसान नहीं था यह उपवास, बहुत ज़ादा कफिन उपवास था क्योंकि शेतान जो है प्रभुई शुमसी को आके डिस्टब करने लग गया प्रभुई शुमसी को बातों में फसाने लग गया वचन वचन बोलके वचन की बातों को लेके प्रभुई शुमसी की परिक्षा करने लग गया हे भाई और बेनो हम ये भी सोचते हैं कि हमारे जीवन में सैंत परिक्षा नहीं आएगी क्योंकि हम प्रभूई शुमसी को जान गए हैं प्रभूई शुमसी हमारे साथ है बत्तुस्मा ले लिया है और हम मंडली में पहुंच चुके हैं लेकिन भाई और बेनो जब हम मंडली में पहुंच जाते हैं प्रभूई शुमसी के नाम से बत्तुस्मा लेते हैं जब उसके लिए जीना शुरू कर देते हैं तो भाई और बेनो हर एक विश्वासी के जीवन में जो है शतान आता है उसकी परिक्षा करने के लिए ताकि वो विश्वास में फेल हो जाए और वो उसे नर्क में लेके चले जाए हे भाई और बैनो लेकिन हमारे प्रभूई शुमसी हमसे इतना प्यार करते हैं वो इसलिए हमारी परिक्षा करते हैं ताकि हम जो है उस परिक्षा में पास हो जाएं और उसके साथ सदा सदा के लिए राज्ये करें हे बाई और बैनो हम यहां पे तीसरी परिक्षा के बारे में देख रहे हैं यहां पे तीसरी परिक्षा है शतान उच्छे परवत पर ले गया आईशू को और सारे राज्य और सारे वैभाई को दिखाया याने कि प्रभुईश्य मस्य को शैतान जो है एक उचे पहाड के उपर ले गया और वहाँ जाके सारे राज्य को दिखा रहा है सारी चीजों को दिखा रहा है वैभाय को दिखा रहा है ताकि प्रभुईश्य मस्य कह रहा है कि देख संसार में कितने सारे चीजें हैं इन सब क को देख सुख अबिला शाह सारियं चीज़ां है इसमें ये सारे जोगे सारे मैं तुझे दे दोंगा अगर तु मुझे प्रणाम करेगा है बाई और बेनों आपके और मेरे जीवन में भी शेतान इसी रिती से काम करता है शेतान जो है आके हमको धंगी नहीं देगा है मैं नुकसान कर दूंगा, भाई और भैनों, मगर जाहिर सी बात ये है, अगर हम शैतान को पिछा करेंगे, उसको फालो करूंगे, तो भाई और भैनों वाके में वो हमें माहिर है है भाई और बैनों बहुत सारे लोगों को भी हम लोगों ने देखा होगा कि जूट बोलने में जूट बोलके बातों में फसाने में काफी लोग आपको और मुझे भी मिलते होंगे ये सारे के सारे जो है शतान इनके द्वारा जो है काम करता है है भाई और बैनों ले साथ है परमेश्वर की आत्मा हमें जरूर बता देगी हेवाई और बैनों प्रभु इश्यु मसी के पास शैतान गया और सारे जगत को दिखा के कह रहा है कि मुझे जुक्के प्रणाम कर तो मैं यह सारी वस्तुएं सारी चीजें तुझे देदूंगा हेवाई और बैनों शैतान प्रभु इश्यु मसी से कह रहा है हेवाई और बैनों क्या प्रभु इश्यु मसी को जुरूर्थ है उसको प्रणाम करने की और सारी चीजों को लेने की क्या प्रभु इश्यु मसी सारी चीजों का राजा नहीं है शुरू से लेके अंत तक जो कुछ भी बना है ये सब कुछ परमेश्वर ने बनाया है वो परमेश्वर का पुत्र है यानि कि सारी चीजों का अधिकार रखने वाला प्रभुईश्य मसी है लेकिन फिर भी प्रभुईश्य मसी के पास आके शैतान कह रहा है कि ये सारी चीज़ें तुझको दे दूँगा हे भाई योर बेनो मगर कि ये सारी चीज़ें जो है प्रभुईश्य मसी की है ये राज जो है संसार जो है ये सारी चीज़ें प्रभुईश्य मसी की है लेकिन फिर भी शेतान आके परिक्षा कर रहा है कि ये सारी चीज़ें मैं तुझे दे दूँगा है भाई योर बैनो आज परमेश्वर इस वचन के द्वारा हमसे बात कर रहा है हे भाई और बैनो शेतान इसलिए आता है हमारे जीवन में तांकि वो अपना काम पूरा कर सके शेतान का काम क्या है हर एक इनसान को भटका देना सही रासे उसे परमेश्वर से दूर कर देना हे भाई और बेनों हर एक इनसान की जरुरत जो है बहुत सारी चीजें होती है हर एक इनसान की जरुरत जो है पहले उसके लिए पेट पूजा होती है खाना होता है और दूसरा उसका परिवार जो है सही सलामत रहे अच्छा रहे, सारी चीजे मैं अपने परिवार को दे सकूँ और तीसरा, उसके पास पैसा होना चाहिए, बंगला होना चाहिए, गाड़ी होनी चाहिए और सब लोगं के सामने उसकी इज़त होनी चाहिए, वाव वाव उसकी होनी चाहिए हर इंसान की एक खौईश होती है, कि मैं नमबर वन बनूँ, मेरे घर के बगल वाला मुझसे कहीं आगे ना निकल जाए जब हम सोचते हैं, कि मेरे घर के बाजू वाला मुझसे कहीं आगे ना निकल जाए तो भाई और बैनो जब ये सोच हमारी सोच में आ जाती है कि मुझसे आगे कोई और ना निकल जाए मेरे घर के बास वाला मेरे आफिस में जो मेरा कलिक है वो मुझसे आगे ना निकल जाए मेरा रिस्तेदार मुझसे कहीν आगे ना निकल जाए और मेरा दोस्त कहीं मुझसे ज़्यादा आगे ना निकल जाए जब यह सोच हमारे जीवन में आती है, तो भाई और भेनों याद रखना कि ये शेतान जो है उसी टैम पे हमारे जीवन में जो है काम करना शुरू कर देता है हे भाई योर बैनो शेतान हमारे जीवन में भी आता है जैसे प्रभुई शुमसी के पास शेतान आके प्रभुई शुमसी की चीजों का प्रभुई शुमसी सारे जगत का वो राजा है लेकिन फिर भी उसके पास आके कह रहा है यदि तुम उससे जुक के प्रणाम करेगा तो ये सारी वस्तु तुझे दे दूँगा है भाई और बैनो वैसे ही आपके और मेरे पास हमारी जब जुरुत बन जाती है कोई चीज कि मुझसे कोई आगे न निकल जाए तो भाई और बैनो शैतान आके हमारे जीवन में जो है काम करता है शैतान आके कहता है यहाँ पे काम कर यहाँ पे तुझे अच्छे पैसे मिलें कभी कभी हम सोचते हैं पैसों के पीछे लग जाते हैं और वहां पे काम शुरू कर देते हैं लेकिन कभी कभी यह नहीं सोचते हैं कि अगर हम वहां पे काम करना चले गए तो शायद मैं परमेशुर को टैम नहीं दे पाऊंगा अगर मैं वहां पे काम करने के लिए चले गया तो शायद मैं संडे के दिन भी काम परमेश्वर को टैम नहीं दे सकता, अगर मैं वहाँ पे काम करने के लिए चले गया, शायद मैं फैमिली प्रेयर भी नहीं कर सकता, ये सारी चीज़ों को हम कभी सोचते नहीं हैं, बस एक ही चीज़ में लगे रहते हैं, पैसा वहाँ से आ रहा है, अच्छा पैसा आ रहा है वहाँ से, हमें जाना चाहिए, और मन में सोच लेते हैं, परमेश्वर नहीं, ये सब कुछ मेरे लिए किया है, हे भाई और बैनों, कितने ही लोग हैं, जो पैसे के लालच में, सबसे आगे रहने के लालच में, आगे निकल जाएंगे तो भाई और बैनो बहुत दूर तक जब हम पहुंच जाएंगे शयतान हमारा हाथ भी छोड़ देगा वो धोका देने में माहिर है, जूड़ बोलने में नमबर वन है, भाई और बैनो आज परमेश्वर इस वचन से हम से बात कर रहा है, भाई और बैनो आपने भी अपने फैमिली का इंतिजाम करना बहुत ही अच्छी बाते, फैमिली को अच्छा रखना, खुश रखना, चीज लेके देना बहुत ही अच्छी बाते लेकिन अगर आप परमेश्वर को छोड़के सारी चीजों को कमाने के पीछे लग चुके हो तो भाई और बैनो आज परमेश्वर इस वचन से हमसे बात कर रहा है हम सोचते हैं कि शायन मेरा बिजनस अच्छा चल रहा है यह वपुशर को टैम ना दे पाओ है बाई और बैनों पैसे की होस एक एसी होस है जो अच्छे अच्छे को जो है गिरा देती एक विश्वासी को गिरा देती एक अच्छा सेवक अगर गिर जाएगा अगर विश्वास में तो वो चीज है पैसा और एक position होना सबसे उचा होना हम सोचते हैं कि सबसे उचा पद जो मिलना बहुत ही अच्छी बाते लेकिन जो सबसे उचा पद होता है जब कभी हमें मिलता है तो भाई और बैनों शेतान उसमें भी काम करता है कभी कभी है भाई और बैनों उचा पद अगर आपको मिला है तो क्या वो उससे आपकी परमेश्वर की महिमा हो रही है या तो शेतान आपको परमेश्वर से दूर कर दिया है हे भाई और बैनो आज परिक्षा का टाइम में आज परिक्षा की घड़ी है आप कहां पे चले गए हो परमेश्वर को सोड के कमाने के चकर में अपने घर संसार को को आगे लेके जाने के चकर में नंबर वन बनने के चकर में अगर आप परमेश्वर को कहीं छोड के आगे मुझे प्रणाम करेगा तो ये सारी चीजे मैं तुझे दे दूंगा ये भाई योर बैनो परमेश्वर के लोगों को किसी के सामने जुकने की जुरूत नहीं है परमेश्वर के बच्चों को परमेश्वर से जादा जो है पैसों से भी जादा जो समय जो है हमें परमेश्वर क को छोड़के कमाने के चक्कर में आप परमेश्वर को अगर टाइम नहीं दे पा रहे हो अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पा रहे हो फैमिली प्रेयर में अगर टाइम नहीं दे पा रहे हो कमाने के चक्कर में आगे रहने के चक्कर में तो भाई और बैनों आज परमेश्व बनके कमाने के चक्कर में परमेश्वर को भूल चके हो टाइम देना तो भाई और बैनो आज परमेश्वर इस वचन से अपसे बात कर रहा है कमाने के चक्कर में आपने कितने ही दिन हो गये शांत परमेश्वर से बात की हुए परमेश्वर प्राधना की हुए बैबल पड़े वे तो परमेश्वर इस वचन से हमसे बात कर रहा है कमाने के चक्कर में आप अगर परमेश्वर को टैम नहीं दे पा रहे हो अपने फैमिली प्रेयर में अपने परिवार के साथ बैठने पा रहे हो तो भाई और बैनों परमेश्वर इस वचन से हमसे बात कर रहा है शेतान प अगर आप पैसों में हो, आगे बढ़ने में हो, तो भाई और भेनो, इसका मतलब है कि आपने शेतान को जुक्के प्रणाम कर दिया है, हे भाई योर बेनो अगर हम परमेश्वर को प्रणाम करेंगे परमेश्वर को समय देंगे तो परमेश्वर कहता है कि जो मागोगे वो मैं तुम्हें दूँगा तुम्हारी सारी कमी गटियों को मैं पूरा करूँगा वचन में लिखा है प्रभू इश्व मस्य से जवाब देते हैं तब इश्व ने सिका है शेतान दूरो जा लिखा है कि तू अपने परमेश्वर को छोड़ किसी को प्रणाम ना करना सिर्फ अपने परमेश्वर को छोड़ के अगर कोई भी चीज आपके जीवन में आती है शेतान है, है भाई और बैनो, क्या पैसा आपको परमिश्वर से दूर कर रहा है, पैसों की वज़ा से, कमाने की वज़ा से आप परमिश्वर से दूर हो गए है, तो आप से परमिश्वर इस वच्चन के दौरा हमसे बात कर रहा है, पैसों के चक्कर में आप अगर अगर अप उपने परमेश्वर को छोड़के किसी और को प्रणाम ना करना तो स्वर्ग दूत आके प्रभुष्य मसी की सेवा टहल करने लगए है भाई और बैनों अगर आप बिस्तिर रहेंगे विश्वास में शैतान की परिक्षा से आप अगर जीतना चाते हैं तो भाई और बैनों ज पूचे स्थानों पे लेके जाएगा और सारी कमी घटियों को आप पूरा करेगा वो अपने साथ आपको राज्य में लेके जाना चाता है क्या आप उसके साथ जाने के लिए तैयार हैं तो भाई और बैनों हमें परिक्षा में जो है स्थिर रहना है कमाने के चकर में पैसा मसी को भूल गए हैं तो आज परमेश्वर इस वच्चन के द्वारा हम से बात कर रहा है गौड ब्लेस यूरा